डियर स्टुडेंट्स आपके अपने यूटूब चनल कार्ति क्लाशेज पर आपका एक बार फिर्चे हर्दिक स्वागत है सेकावाटी मिशन हेंड्रेड के तहत कल अपनने अंग्रेजी अनिवार्य विशे कक्सा बारा का पहला चरण मतलब पर्थम वीडियो देखा था इसके आगे का जो वीडियो है वो आज अपन आज देखेंगे अगर इन वीडियो को आप बहुत ही केरफुली देखेंगे तो आपके बहुत अच्छे नमर आएंगे आपको अगर ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इन वीडियो को शेर करें तो आए चलते हैं आज के वीडियो की ओर आपका जो क्यूशन नमबर थर्टीन है वो शेवन मार्क्स का होगा रिपोर्ट एंड पेराग्राब राइटिंग से ये रिलिटेड होगा तो रिपोर्ट राइटिंग के अंदर देखे क्या क्या आता है वरतमान युग में विबिन क्सित्रू और कारयालेूं विशेश रूप से पत्र कारिता के क्सित्र में रिपोर्ट का बहुत मैत्व है तो इसमें जो एक अच्छी रिपोर्ट लिखते हैं उसकी जो विशेश ताइं होती हैं वो सारी दी भी है अब यहाँ पे अच्छी रिपोर्ट के सारी जो विशेश ताइं हो पढ़ने के बाद अपन चलते हैं इसके एक्जामपल्स की ओर पहला क्वेशन है राइट रिपोर्ट ओन ए हाउस ओन फायर इन अबाउट हैंड्रेड वर्ड्स इन्वेंट नेसेसरी डेटेल्स तो एक घर के अंदर आग लग गई उसके बारे में आपको रिपोर्ट लिखनी है तो यहाँ अस्तान का नाम दिया है उसके बाद डेट आती है अब यहाँ इसका जो यूरन दे रहा है मतलब इसमें पूरा यह बता रखा है कि कौन सा दिन था कहां आग लगी है फिर इसमें यह बता रखा है कि क्या क्या वहाँ पे नुकसान हुआ तो इस परकार की डिटेल अपन एक रिपोर्ट में देखते हैं इसी परकार दूसरा जो यहाँ पर एक्जामपल दे रखा है वो प्राइस डिस्ट्रिबिशन फंक्शन से संबन दीत है तो यह कब आयो जित हुआ अपने चीफ गेस्ट कौन थे किन किन को प्राइस डिस्ट्रिब्यूट किया गया यह सारी डिटेल इसमें देखने को कितने लोगों ने इसमें भाग लिया यह भी यहाँ देखने को मिलता है इसके बाद में इसमें सबसे पहले लिखी जाती है यह अपने को ध्यान रखना है सबसे उपर टाइटल लिखना होता है टाइटल आपको जुशन में ही दिया हुआ होता है यहाँ ओन बैंक रोबरी पे लिखवाया है तो उसी परकार सबसे पहले जगा का नम उसके बाद डेट दे रखी है उसके बाद में जो गटना हुई है पूरी गटना इसमें मेंजन की गई है इसी परकार ट्रेन एक्सिडेंट के बारे में यहाँ पर बता रखा है कहां एक्सिडेंट हुआ कितने इंजर्ड हुए कितने लोग डेट का सिकार हुए मतलब पूरी डेटेल है यहाँ पर आपको इसमें देनी होती है इसी परकार वन डे किरकेट मैस से समद्दित एक रिपोर्ट यहाँ दी गई है इसको भी आपको अच्छे से तयार कर लेना है और आपके खस्वे में इलेक्ट्रिक फेलेर हो रखा है तो इससे समद्दित रिपोर्ट यहाँ देखने को मिल रही है इसके बाद में साइन्स फेर मिन्ज विग्यान मेला किस परकार चाय उजित किया गया कहां किया गया यह सारी डिटेल इसमें इसके बाद में गांधी जैनती सेलेबरेशन के उपर भी एक रिपोर्ट दी गई है इसको भी आपको अच्छे शे लर्न कर लेना है उसके बाद में हाइवे एक्सिडेंट हाइवे के उपर एक एक्सिडेंट हुआ तो कौन से स्तान पे हुआ कितनी डेट को हुआ किन किन के बीच में हुआ कितने लोग इंजर्ड हुए यह सारी डेटेल इसमें देखने को लो मिलती है यहां पे एक रिपोर्ट स्टुडेंट से जितने भी एक्सामपल्स यहां दे रखे हैं इन सब को आपको बहुत ही केरफुली पढ़ना है और लेर्न करना है यहां एक और दे रखा है इन्योग्रेशनों पे ट्रेड फेल किस स्थान पे हुआ कब हुआ यह सारी डेटेल मुख्य थी थी कौन था द्योग मेला इसके बाद में आगे चलते है पन अपने अगले एक्जामपल की और कि अपन एक्जामिनेशन का कून फिडेंश के साथ कैसा सामना कर सकते हैं कैसे सामना कर सकते हैं इसके बारे में एक रिपोर्ट लिगनी है तो वो यहां पे दे रखी है, इसको भी आपको लर्न करना है, इसके बाद में ट्री प्लान्टेशन प्रोग्राम के तहत आपको एक रिपोर्ट लिखनी है, कौन चीफ केश दे, कब आयो जित हुआ, कहां से लिबरेट किया गया, इस सारी डेटेल इसमें दी गई है, अगर कोई बहुत ही टप सेंटेंस है, उसको आप छोड़ सकते हैं, बाकि जो ज़रूरी ज़रूरी चीज़े हैं, उनको आपको लर्न कर लेना है, यहां सवस्ता के उपर एक रिपोर्ट लिखनी है, आपको, सवस्ता समन्दी कोई अभिहान चलाया गया, उसके बारे में, बसे भी cleanliness अपने लिए बहुत है, ज़रूरी है, रिपोर्ट के बाद में, अपन अब paragraph राइटिंग पे चलते हैं, कक्सा बारा के नविंतम syllabus में, रिपोर्ट राइटिंग तथा paragraph राइटिंग को सामिल किया गया है, किसी भी एक topic पर 100 सब्दू में verbal input के आधार पर इसको लिखा जाता है, और पांच अंक इसके लिए निरदारित हैं, तो सबसे पहले यहाँ importance of computer के बारे में, paragraph दिया गया है, computer के क्या विशेष्टाएं होती हैं, इसके क्या lab हैं, इस सारी details में देर रखिये, कहां-कहां इसका यूज होता है, अपने लिए useful है तो क्यों useful है, और कितना useful है, इस सारी details इसमें देर रखिये, इसके बाद में the book I like most, या फिर my favorite book, अपनी पसंदिता जो बुक है, उसके बारे में अपने को लिखना है, कि मेरी पसंदिता बुक कौन सी है, और है तो वो क्यों है, उसमें कौन-कौन man character है, इस सारी details में थोड़ी बहुत अपने को देनी होती है, इसी परकार an election scene, चुनाव का दरिशे, इसके बाद में the value of games and sports, जो खेल है, उनका क्या महत्व है, जो खेल का अपने जोन में बहुत महत्व है, इसके बाद में the importance of newspaper, अखबार का महत्व है, इसके बाद में save water या फिर conservation of water, जल स्रंक्षन से संबन दित, इसके बाद में child labor को ban करने समन्दी जो आव सेकता है, उसके बारे में need of banning child labor, वैसे भी बाल स्रंब अभि साफ होता है, इसके बाद में female photicide, यह बहुत जदा important है, इसको तो आपको जरूर learn कर लेना है, इसके बाद में independence day function, क्या क्या आपने प्रोग्राम किया, कौन-कौन cheap guest थे, किस-किस ने speech दिया, यह सारी इसमें बता रखी हैं, उसके बाद में एपिकनिक, पिकनिक का तो सोग सभी को रहता है, क्या क्या सामाल लेकर गए, कहां-कहां घूमे, क्या-क्या किया वहाँ पे, वो सारी details में देनी होती है, इसके बाद में bad effect of good का chewing, मतलब जो good का खाते हैं, उसके क्या दूस्परिणाम है, गुटका चबाते हैं, उसके क्या दूस्परिणाम है, उसके बाद में our school library, तो अपनी school की library है, उससे समंदित ये, अपनी को paragraph लिखना है, कितनी books हैं library में, क्या क्या facilities हैं, ये सारी इसमें दी गई हैं, इसके बाद में corruption से समंदित है, बश्टाचार से समंदित, ये भी present time को देखते हुए, बहुत ही important है, आपके exam में आने के इसके पूरे chances है, इसके बाद में the benefits of a joint family, स्विंक्त परिवार के क्या lab है, इसके बाद में morning assembly, इसके बाद में my favorite teacher, आपके कौन है favorite teacher, उससे समंदित, सारी जानकारी इसमें आपको देनी होती है, क्या विश्यश्टाएं हैं, कौन सा subject आपको पढ़ाते हैं, उनका पढ़ाने का तरीका कैसा है, इसके बाद में a pleasant journey by bus, bus दोवारा एक सुहावना सफर, कहां से कहां गए, क्या क्या दिर्शिया आपने देखे, कहां नास्ता की आरे सारी details में देनी होती है, इसके बाद में a scene at railway station, यह भी बहुत ही important है, railway station पे क्या क्या दिर्शिया आपको देखने को मिलते हैं, book stall भी होती हैं, वहाँ पे vendors भी होते हैं, और जो भी detail, railway से समंदित होती है, वो सारी इसमें आपको देनी होती है, अगला है the school library, इसके बाद में है harmful effects of fast and junk foods, इन modern days, यह बहुत बड़ी समश्या है, क्योंकि यूँ आवरग बहुत जदा फूड़ी होता जा रहा है, अपने को oily and spicy खाने से बचना चाहिए, इसके बाद में share no to poly bags, polythene की जो थेलिया हैं, उसको आपको no कहना है, मतलब उनका यूज नहीं करना है, तो यह भी बहुत important है, इसको भी आपको learn करना है, इसके बाद में use fullness of yoga, तो योगा की जो उप्योगिता है, वो यहाँ बताए गई है, इससे क्या क्या फाइदे होते हैं, आपकी mental health पे इसका क्या फार्क पड़ता है, यह भी बहुत important है, इसके बाद में merits and demerits of internet, internet के जो merits हैं और demerits हैं, एक तरीक ऐसे lab और हानी कह सकते हैं हैं अपन, गुण आओ गुण, इसको भी आपको learn करना है, इसके बाद में बेटी बचाओ, बेटी पडाओ, वर्तमान समय को मद्दे नजर रखते हुए, यह भी बहुत important है, इसको भी आपको, इसके बाद में माई होबी, आपकी जो हभी रूची है, आपकी जो होबी है, उसके बारे में आपको बताना है, अलग अलग आदमी की अलग अलग होबी जो होती हैं, इसके बाद में यहाँ पे आपके जो पिछले एक्जाम्स हुए हैं, बोर्ड के जो भी एक्जाम्स हुए हैं, उनमें जो questions पूछे गए हैं, वो यहाँ पे दे रखे हैं, 2015 में बलट डोनेशन कैम्प से समभन दी, पूछा गया था report, उसके बाद में 16 में the price distribution function पूछा गया था, 17 में clean India वाला, 18 में science and culture फेर वाला, इस परकार यह सारे बहुत important questions हैं, इन सब के answer आपको learn करने हैं, अब जो अपना अगला topic है वो है letter writing, आपका जो paper होता है, उसमें जो question number 5 होता है, वो six marks का होता है, और letter writing से related होता है, letter के बारे में जो detail है वो यहाँ बता रखी है, कि business or official letters कैसे लिखे जाते हैं, दूसरा है letters to the editors, editors को कैसे लिखे जाते हैं, और job के लिए application कैसे लिखे जाती है, सबसे पहले है business letter, सारे letters के एक-एक जो प्रारूफ हैं, वो आपको learn जरूर कर लेने हैं, यहाँ पर books के लिए order समन्दी letter लिखा हुआ है, कौन-कौन सी books से यह उनकी list भी आपको इसमें देनी होती है, इसके बाद में एक O letter यहाँ पर दे रुका है, जिसको भी आपको learn करना है, यहाँ poor quality of computer से समन्दी थे यह यह लेटर है, यहाँ आपको sports item से समन्दी ओडर देना है, उसके लिए आप letter कैसे लिखते हैं, sports company को यह लेटर लिखना है, subject उसके बाद में जो भी detail है वो लिखनी होती है, last में कौन-कौन से sports item आपको चाहिए, वो लिखने होते हैं, अगला जो questions है, question है, वो है, तो travel agency को आपको यह लिखना है, एक room book करवाना है, आपको five star hotel में, तो आपको कौन-कौन से detail उनको देनी होती है, कौन-कौन से facilities आपको चाहिए, वो सारी इसमें लिखते हैं, यहां पर sales manager को, एक letter लिखना है, कि जो आप TV लेकर आए, वो defective आ गया, तो उसकी complaint आपको दर्ज करवानी है, तो उसकी पूरी detail उसमें क्या, गडबड हो गये, वो सारी आपको लिखनी होती है, अब अगला जो अपना letters का type है, वो है, official letters, तो complaint against the use of loudspeakers, यह लगबग कई बार exams में पूछा जा सुका है, इसलिए यह बहुत important भी है, तो loudspeaker का जो use हो रहा है, उसके खिलाब आपको complaint दर्ज करवानी है, जोकि आपकी board exams नजदीक हैं, इसलिए आपको पढ़ने में परेशा नहीं हो रही है, इसी परकार a letter of complaint against the postman, यहाँ आपको police commissioner को एक letter लिखना है, यह complaint दर्ज करवाते वे, कि जो चोरियां हैं वो आपके area में बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, उनकी संक्या बढ़ रही है, इसी परकार बिजली की जो failure की समझ से आपके area में उससे समंदित, आपको complaint दर्ज करवानी है, उसके लिए letter कैसे लिखते हैं, उसका भी type यहाँ दे रखा है, नीड ओ परकिंद एरिया यह आपका अगले letter का type है, आपको आपकी 10th class की duplicate mark sheet है, उसकी duplicate copy चाहिए, उसके लिए आप सेक्रेटरी बॉर्ड ओप सेकेंडरी एजुकेशन राजस्तान को कैसे letter लिखते हैं, वो यहाँ दे रखा है, यह भी important है, उसके बाद में editors को आप letter लिखते हैं, तो वो कैसे लिखते हैं, newspaper के editor को, पर्दुसर्ण से संबंदित awareness के बारे में यह है, कि लोगों में awareness कैसे आए, इसके बाद में यह भी newspaper को ही आपको लिखना है, कि road है, उसकी जो इस्तिति है, वो खराब हो गई है, और repair के लिए आवशकता है, इसलिए patchwork जिसको कहते हैं, वो करवाना है, यहाँ water supply को दूरुस्त करवाने के लिए, न्यूस पेपर के editor को लिखना है, इससे पर कार एक लेटर और दे रखा है बेरोजगारी से सम्मधित है अब यहां पर अपन देख पा रहे हैं एप्लिकेशन फोर जोब इसके लिए कैसे लिखते हैं वो भी यहां दे रखा है कि आपका एक्स्पिरेंस क्या है आपकी पर्सनल डिटेल भी इसमें बतानी होती है बायो डाटा बगिरेंस इसको कहते हैं इसी परकार आपको मैनेजर ओरियंटल बैंक जेपुर को एक लेटर लिखना है कि वहां पर कलर की पोस्ट के लिए तो किस परकार लिखते हैं वो भी यहां दे रखा है उसके बाद में एक लेटर ओर दे रखा है लेड़ी रिसेप्शनिस्ट के लिए किस परकार अपन लिखते हैं बायो डाटा किस परकार अपना देते हैं वो सारा इसमें दे रखा है यहां SDFC बैंक उदेपुर्क में केशियर की पोस्ट के लिए आपको एक लेटर लिखना है उसका प्रारूप भी यहां दे रखा है आपका बायो डेटा भी पूरा यहां बता रखा है अब यहां पर जो पिछली जो प्रिवेस एक्जाम हुई है उसमें लेटर राइटिंग के कैसे कौशन आये हैं वो सारे यहां पर दिये हैं इन सारे कौशन के जो आंसर हैं वो आपको लेंड कर लेने हैं क्योंकि यह बहुत ही महत्वपर्ण क्योशन्स हैं अब जो अपन चलते हैं वो अपना अगला टोपिक है क्लोजेज से समंदित आपका क्योशन नमबर 6 है वो 2 मार्क्स का आएगा और वो क्लोज से समंदित उसमें क्योशन पूशे जाते हैं क्लोज के जो भी टाइप्स होते हैं प्रिंशिपल क्लोज, कोर्डिनेट क्लोज और सबोर्डिनेट क्लोज उनके सारे टाइप्स यहां दे रखे हैं सबके एक्जामपल्स भी दे रखे हैं इन सबको आपको अच्छे से तयार करना है उसके बाद मैं यहां नाउन क्लोज के बारे में बता रखा है इसको भी आपको समझना है इसके बाद में यहां जो exercise दे रखी है इसको भी आपको अच्छे से कर लेना है इनके answer से यहां दे रखे हैं exercise करने के बाद इनके answer से आप आपके जो answer से उनको check कर सकते हैं अगर गलती हो रही है तो उसमें सुधार कर सकते हैं इसके बाद adjective close भी यहां दे रखे हैं इनके भी कुछ examples यहां दे रखे हैं इन सबको भी आपको जो भी questions दे रखे हैं उनको हल करना है उसके बाद answer से उनको check करना है उसके बाद मैं adwork close के बारे में भी बता रखा है इसके बाद मैं adwork close of time के बारे में बता रखा है और last मैं आपको test exercise भी दी वी है इन सारी exercise को आपको कर लेना है और उसके बाद आपके answer को यहां जो answers दे रखे हैं इसे check करना है कुछ और questions भी यहां दे रखे हैं इनके answers भी यहां दे रखे हैं इसके बाद last मैं जो पिछली जो board exams हुई हैं उनमें जो questions पूछे गए हैं उन सब की detail यहां दे रखी है और इनके answers भी आदे रखे हैं इन सब को आपको अच्छे से solve कर लेना है और land भी कर लेना है जहां आपके problems आ रही हैं उनको दूर करने का आपको प्रियास करना है इसके बाद के जो important questions हैं वो अपन अगले वीडियो में देखेंगे Thank you for watching this video